तो हलो फेरेंस स्वागत एक नए वीडियो में तो आज मैं मैं आप लोग को बहुती बर्या एक एफेक्ट दिखाने पाला हूँ फोटोसप का जो है गलो एफेक्ट यह बहुती पॉपूल है तो आज मैं आप लोग को यह एफेक्ट को सिंपल स्टेस्ट में बताऊंगा तो जिसके मेल से आप लोग बहुत आसानी से यह एफेक्ट फोटोसप में कर सकते हैं तो जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंस आगे हम अपने फोटोसप में तो मैंने यहां पर अपने इमेज इंपोर्ट कर लिया है तो जल्दी से एडिटिंग स्टार्ट करते है तो पहले हमें यहां पर एक elips डॉ allowed करना है तो यहां पर अवाफ डूल में जाखर यहां पर एक ट्रोफ कर लेंगे तो मैं यहांपर सेंपली एक यह ड्रोफ पर लेता हूं तो इसका आप लोगा स्टों अपने परसंद में चेंज कर सकते हैं तो मैं यहां पर simply properties में जाकर इसका में stroke थोड़ा बढ़ा दूँगा तो यह मैंने थोड़ा बढ़ा दिया हां इतना काफी डेगा तो यह हो गया इसके बाद यहां पर layer में जाए और layer में जाकर थोड़ा इसको modify करना के लिए में Ctrl T press करूँगा Ctrl press के क्लिक से position में थोड़ा यहां पर change कर दूँगा अब कर भी सकते हैं ना कर भी कर सकते हैं तो इसको enter press करते हैं और इसके बाद यहां पर में एक mask add कर दूँगा तो mask add करने के बाद simply में यहां पर brush में जाकर इस brush को थोड़ा smooth में soft roundness set करके इसको size कुछ भी रह सकते हैं और इसको मैं थोड़ा यहां पर brush कर दूँगा देखिए थोड़ा depth आ जाएगा अच्छी से देखिए इसके लिए तो आप लोग ऐसे यहां पर इसको use कर सकते हैं तो यह हो गया तो इसके बाद हमें यह जो layer है इसका blending option में जाना हो तो simply इसको blending option में चलते हैं रैक क्लिक कर तो blending option हमें simply यहां पर जो करना है वो है outer glow को यहां पर set करना है तो देखिए मैंने यहां पर outer glow में जो यहां पर अपना numbers ठीक ठक रखे हुए हैं तो आप लोग कुसिस करेंगे इसके आसपस रिखने के लिए ठीके तो ज्यादा यहां पर आप लोग खड़ा या बरा नहीं स थोड़ा यहां पर patch आगया है तो मैं इसको simply hard जो brush से इसको लेकर मैं थोड़ा यहां पर remove कर दोंगा तो यह simply यहोग हो जाएगा ठीक है तो इसके बाद हमें एक new layer add करना होगा तो simply new layer add करते हैं तो new layer add करने के बाद दिखिए हमें brush tool में जाकर इसको थोड़ा opacity हमें low करना हूँ ठीक है तो इसको opacity में यहां पर simply 20 कर देता हूँ 20 के आसपास कर देता हूँ और यह जो यहां पर अपना object है इसको उपर से sorry मैंने यहां पर सब्सक्राइब करने के बाद में यहां पर paint कर दूंगा आप अपने मनपसंद से with अपना change कर सकते तो इसके बाद में यहां पर और भी इसको opacity change करके मतलब कम करके और brush का तो वीद बरा के देखें यह इतने तक ठीक रहेगा देखें मैं यहां पर अपना brush यह पर ड्रोफ कर दोंगा ठीक है तो अब लोग इसको थोड़ा और बरा के इसके आसपास थोड़ा यहां पर आप अपने मनपसंद के हिसाब से paint कर जबाएं तो मैं यहां पर थोड़ा paint यहां पर कर दोड़ा है ज्यादा मत किजिएगा क्योंकि ज्यादा अच्छा नहीं लेगा तो यह अपना काम हो चुका है लगभग हो चुका है तो इसके बाद हमें जो करना है हमें यहां पर एक color look up add करना होगा ठीक है तो color look up जो हम यहां पर set करेंगे वह है यह वाला किया है यह जो फिस वार्म लुक है हमें यहां पर यह सेट करना हो तो यह बहुत यह अच्छा दिखता है बहुत यह अच्छा glow effect ने तो बहुत यह अच्छा दिखता ठीक है तो इसका layer में जाकर मैं इसका थोड़ा सो फैसिटी यहां पर कम कर दोंगा थोड़ा मुसला 50 के प से दोंगा तो यह च्युक्त इसको में फोड़ा यहां पर और यहां पर perfectary क्योंकि यह थोड़ा मुझे लखता यह इंसपर आड करना चाहिए मुझे यहां पर फरस्षिमे एक्टम 5 कर जोब हो खोरा यहां पर साइज में चेंज करदों बढ़ा दोंगा इक तो इसका साइज यह ठीक होगा तो यह सिबञेए करने के बाध देखें में यहां पर और फ़ह यहां पर पेंट कर दोंगा तो यह दूंकर देखिए हम लोग का कम बस हो भी गया है और हमें बस एक और आप काम कड़ भी सकते और ना कड़ भी सकतें यह पर आप एक थोड़ा クokes tech लेवल एड्ड करके इसका थोड़ा शेयर स्ट्व ज़त कर सकते हैं आपके सब से आउर ना भी कर सकते ठीक तो यह आपके उपास ठीक कैड़ तो पस हमारा काम हो ठीक है तो बस इतना था ठाग आच का विडियो तो वीडियो अचीनल में नहीं हों तो ज़रूर सब्सक्राइब कर देना क्योंकि मैं अभी कोशिश कर रहा हूं कि वेगुलर सॉट्स डालो और पीच पीच में ऐसे लॉंग वीडियो डालता रहा हूं तो मिलते हैं एक नेक्स वीडियो में थैंक्यू सो मॉच बाइबाइब झालो